कल का वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था। वीडियो देखने के बाद बहुत सारे मैसेजेस मिले, कमेंट्स भी मिला। उन्हीं कमेंट्स और मैसेजेस को देख के मुझे एक आइडिया आया कि कुछ ऐसे वीडियोस बनाया जाए जो कि बच्चों को डायरेक्टली हिट करे, उन्हें सीधा मुनाफा हो, वो इन सब बातों को जान के अपना स्वर्णिम भविष्य बना सके। तो आज का जो वीडियो है वो भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और टॉपिक है यूपीएससी, या इस टॉपिक का एक दूसरा फॉर्मेट है BHU to UPSC। इस वीडियो को कोई और विश्वविद्यालय से अगर आप देख रहे हो तो आप यूं समझ लो JNU to UPSC, Allahabad university यानी AU to UPSC। इस वीडियो को हर कोई देख सकता है, लेकिन इस वीडियो में जो भी एग्जाम्पल मैं सेट करूंगा वो BHU का होगा, क्योंकि मैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय में पढ़ रहा हूं। तीन साढ़े तीन साल का कोविड लेकर एक्सपीरियंस है और उन अनुभवों के आधार पे मैं आपको बताऊंगा कि BHU से UPSC क्यों नहीं हो पाता है और कैसे हो सकता है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, जैसे कि आपने इससे पहले वाला वीडियो देखा था। इससे पहले वाला वीडियो था सुसाइड, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिन्होंने नहीं देखा है वो देखें और अपने एक मित्र को शेयर भी करें, जिससे कि बाद में आपको ये स्टेटस ना लगाना पड़े कि भाई तू क्यों ऐसा किया, एक बार मेरे से बात कर लिया होता। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो आइए इस वीडियो की भी हम लोग शुरुआत करते हैं। आप लोग का स्वागत भी करना पड़ेगा। नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं bhu Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। थोड़ा सा खुश हो जाइए क्योंकि अब आपका एडमिशन हो चुका है। आप अपने किसी न किसी ड्रीम यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे होंगे, अच्छा दिन कट रहा होगा और उससे भी सुनहरा आपका रात कट रहा होगा। कुछ लोग हॉस्टल लेकर रह रहे होंगे और कुछ लोग अपना खुद का रूम लेके अपने हाथों से बना के खा के अपनी पढ़ाई करते हुए अपना जीवन व्यतीत कर रहे होंगे।
कुछ लोग क्लास लेने जाते होंगे, कुछ लोग भीटी जो नहीं जानते हैं उन्हें मैं बता दूं, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में एक ऐसा प्लेस जो धार्मिक भी है और आधुनिक भी है, विश्वनाथ मंदिर। कुछ लोग लंका, कुछ लोग अस्सी घाट, कुछ लोग कोई पार्क, ये तमाम जगह जो है ये आपके डेली बाय डेली के रूटीन से भरा हुआ है। सबसे पहला मुद्दा जो है वो ये है कि BHU से UPSC क्यों नहीं निकलता। जब ये क्वेश्चन मैं पूछा तो आपने दिमाग लगाया होगा कि क्या ये बात सच है। ये बात लगभग 80% सही है, 80%। एक आध रिजल्ट आपको 3-4 सालों के दरमियान में सुनने या देखने में मिला होगा। किसी और विश्वविद्यालय की बात करें, इलाहाबाद यूपीएससी के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, लेकिन फाइनल रिजल्ट अगर देखा जाए तो पीसीएस के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। अगर हम लोग JMI की बात करें तो वो यूपीएससी के टॉप रैंक होल्डर के साथ साथ गर्ल्स रैंक के लिए भी जाना जाता है। JNU की बात की जाए तो वो अपने लैंग्वेज के लिए बहुत जाना जाता है और वहाँ के स्टडी के बाद फॉरेन स्टडी के स्कोप्स ज़्यादा रहते हैं। BHU जो है वो सबसे ज़्यादा फेमस है अपने रिसर्च के लिए। यहाँ पे जो एडमिशन एक बार ले लेता है, BHU में जो एक बार एडमिशन ले लेता है, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में एडमिशन जो एक बार ले लेता है वो यहाँ से निकल नहीं पाता है या वो जाना नहीं चाहता है, क्योंकि यहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो बांध लेता है, पढ़ाई का नहीं। ध्यान रहे, इस भ्रम में मत रहिएगा। यहाँ का इन्वायरमेंट में मैंने बात करी है जो लोकेलिटी है, ये जो शहर है आध्यात्मिक है, थोड़ा लोग बंध जाते हैं। मैं अब आता हूं डायरेक्टली मुद्दे पे कि BHU से UPSC क्यों नहीं निकलता है।
बीएचयू में जब बच्चे आते हैं, जब उनका ड्रीम पूरा हो जाता है तो उनका भी सपना रहता है कि वो यूपीएससी निकालेंगे। हम लोग कई बार फ्रेशर्स मीटअप में जाते हैं या हॉस्टल का कोई मीटअप हो गया, उसमें जब फ्रेशर बच्चे आते हैं तो मैंने खुद सुना है कि उसमें 80 से 90% बच्चों का कहना है कि वो यूपीएससी करना चाहते हैं। फ्रेशर्स की ही नहीं, अगर मैं फाइनल ईयर बच्चों की बात करूं तो भी बहुत सारे अप्रॉक्स 50% बच्चे बोलेंगे हमें यूपीएससी ही करना है। फिर कमी कहां है? क्योंकि ये यूपीएससी उनके बस जुबान पे है, बस उनके मुख से निकलता है, उसकी जो प्रॉपर स्टडी है वो, वो नहीं करते हैं। जो बीएचयू की फैसिलिटीज है उसको यूटिलाइज नहीं करते हैं। देखो एक्चुअली मैं और आप एक ही रास्ते पे हैं, आप भी विश्वविद्यालय में हो, हम भी विश्वविद्यालय में हैं, मेरा भी कोई ड्रीम है, आपका भी कोई ड्रीम है, मैं भी कोशिश कर रहा हूं, आप भी कोशिश करते हो। हमारा फोकस जो है ना वो लूज है, कॉन्सेंट्रेट नहीं है, बहुत सारे डाइवर्जेंट हैं। वो डाइवर्जेंट इंडिविजुअल के लिए अलग-अलग है। मेरे पास मेरा कुछ डाइवर्जेंट हो सकता है, लाइक वीडियोस मेकिंग, क्लासेस लेना, बच्चों को पढ़ाना और साथ में अपनी स्टडी, और भी बहुत सारी चीजें जो कि मैं अपना छुपा रहा हूं। वही बातें आप भी अपने से छुपा रहे हो, आपके पास भी कोई डाइवर्जेंट है। बात आती है कि डाइवर्जेंट जो है वो क्या इतना इफेक्ट डाल रहा है कि आपने जो अपना एम बनाया है वो भूल जा रहे हो, या वो एम आपसे दूर चला जा रहा है। जो आपका लक्ष्य है वो लक्ष्य कितना ज्यादा प्रभावित हो रहा है आपके उस एक डाइवर्जेंट की वजह से, ये आपको पता है। एक्चुअली बात आती है कि जो मैं अपने आंखों से देख पाता हूं कि यूपीएससी क्यों नहीं निकलता है, उसकी बात करता हूं, क्योंकि डाइवर्जेंट जो आपका इंडिविजुअल आपके एम या आपके लक्ष्य को प्रभावित कर रहा है वो तो आप जानते हो, लेकिन वो सब बातें जो मैं देखता हूं, जो मुझे दिखता है या मेरे जैसे लोगों को दिखता है आसानी से, वो क्या है?
वो है आपका एक प्रॉपर प्लानिंग ना होना, आवश्यकता से ज्यादा आपका घूमना, आवश्यकता से ज्यादा आपका फ्रेंड साइकिल, आवश्यकता से ज्यादा शॉर्ट टाइम प्लेजर की तरफ भागना। छात्र जीवन जो होता है वो सबसे ज्यादा सोचने और करने के लिए है, यानी संघर्षों से भरा हुआ है। अक्सर आप लोग सुने होंगे, लोग कहते हैं या अभी मजे ले लो या बाद में मजे लेना। इसका जो दूसरा भाग है वो ये है, या अभी मेहनत कर लो या बाद में मेहनत करने का मौका भी नहीं मिलेगा और ऐसे ही बिलख बिलख के अपना बुढ़ापा व्यतीत करोगे। आप यदि अभी अपना जो रूटीन है वो प्रॉपर वे में यूटिलाइज नहीं करते हो, उसको अच्छे से प्लानिंग नहीं करते हो, खूब लेट नाइट जगो, सुबह देर से उठो, क्लासेस गए नहीं गए फर्क नहीं पड़ता, थोड़े देर के लिए विश्वविद्यालय में अपना चेहरा दिखा दिए, फिर हॉस्टल में खूब मस्ती, फिर कहीं की चाय, किसी के साथ पार्क, फिर शाम में अस्सी, शाम में बनारस, सुबह बनारस, इन सभी के बाद गहरा अंधेरा छा जाएगा आपके भविष्य में। मेरी बातें आपको उतनी ज्यादा पिन नहीं करेगी जितना मैं चाहता हूं कि आपको दर्द हो। मेरा, मेरे बिना बोले यदि आपको वो दर्द महसूस हो, हो जाए तो आप यूं समझ लेना कि इसी विश्वविद्यालय से यूपीएससी के रिजल्ट्स आने लगेंगे। मैं आपको ज़्यादा नहीं भगाऊंगा, ज़्यादा नहीं भटकाऊंगा, सीधा सीधा यही कहूंगा, पढ़ाई करो। पढ़ाई नहीं करते हो, विश्वविद्यालय का 50% भाग तो बस अपने सेमेस्टर एग्जाम्स के वन नाइट या वन वीक पहले की स्टडी के बेसिस पे पास होता है, बाकी पूरे दिन बस घुमाइए और सोआइए, मस्ती मजाक, दोस्ती यारी, चाय कुल्हड़, यही सब चलता है। बीएचयू से यूपीएससी के रिजल्ट्स कब आने लगेंगे? जब आने वाली जनरेशन, यानी मैं और आप जो अभी पढ़ाई कर रहे हो, जागरूक हो जाओ, अपने दोस्तों के लिए नहीं, अपने रिश्तेदारों के लिए नहीं, अपने मोहल्ले, अपने कॉलोनी वालों के लिए नहीं, खुद के लिए, अपने लक्ष्य के लिए सजग हो जाओ। यानी उठो, जागो और तब तक चलो जब तक आपको आपका लक्ष्य मिल नहीं जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको बुढ़ापे तक चलना है। आपके पास समय ही बहुत ज्यादा कम है। ये तो मुद्दा भूल ही गया था, समय तो वाकई बहुत कम है। बीएचयू में एडमिशन लेने के बाद एक साल इतनी तेजी से गुजरता है, इतनी तेजी से गुजरता है कि आप सोच भी नहीं सकते। पता है कब सोचोगे? जब सेकेंड ईयर आ जाएगा और थर्ड ईयर में फिर ये सोचने लगोगे कि एमए करना है कि यूपीएससी की तैयारी करें। एक साल फिर इसी डिस्कशन में गुजर जाएगा। फिर आप मेरे जैसे लोगों को ढूंढोगे कि प्लीज कुछ सजेस्ट कर दीजिए, एक सही रास्ता दिखा दीजिए। तो समय रहते मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि कम से कम 8 से 6 घंटे या 6 से 7 घंटे का अपना एक फिक्स स्टडी प्लानिंग बना लो। अपने आप को जब से एक बार झोंक नहीं दोगे, समझ लेना कि 3-4 साल बाद कुछ रिजल्टेंट नहीं निकलने वाला है। Just you have to see the level of competition. अभी ये हाल है कि किसी भी वैकेंसी में सीटें इतनी कम आती हैं कि सिलेक्शन का जो प्रतिशत है, जो परसेंटेज है, वो 0.5 से भी कम है। कुछ कुछ ऐसे एग्जाम हो रहे हैं जिसमें मार्क्स बच्चों के बहुत अच्छे आ रहे हैं, फिर भी उन, उन, उनका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से सबसे पहले चीज जो मैं समझाना चाह रहा हूं वो ये समझाना चाह रहा हूं कि आप जग जाओ, एकदम होश में आ जाओ और ज्यादा से ज्यादा समय आप अपनी पढ़ाई पे दो। हम जब छोटे होते हैं, अभी हम लोग का एज लगभग कह सकते हैं कि अपने मम्मी पापा के नज़र में तो छोटे ही हैं, वैसे हम लोग हमेशा छोटे रहेंगे उनकी नज़र में, लेकिन अभी हम लोग को कहा भी जा सकता है कि अभी तुम लोग छोटे हो। कभी-कभी लोग जुबान खोल के बोल देंगे अभी तुम छोटे हो, बच्चे हो। तो इसी बच्चे होने का फायदा उठा लो। जिस दिन बड़े हो जाए जाओगे, जिस दिन बड़े होने का क्रेडिट मिल गया, बड़े होने का ये यहां पे एक टैग लग गया, उस दिन आपके हाथ में अगर आपका एम नहीं है, कोई जॉब नहीं है, बहुत बड़ा पछतावा होगा, बहुत तकलीफ होगी।
सो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आपके पास जो भी रिसोर्सेज हैं, आपके पास जो भी स्टडी मटेरियल्स हैं, लाइब्रेरी है, सेमेस्टर्स के बुक हैं, अभी तो ऑनलाइन यूपीएससी के मटेरियल्स भी बहुत ही इजीली अवेलेबल हैं, बहुत कम पैसे में अवेलेबल हैं। आप सबसे पहले नॉर्मली बेसिक एनसीईआरटी और कुछ यूपीएससी के सेलेक्टेड किताब जो होती हैं, जो बुक्स होती हैं, उसको पढ़ जाओ। बेसिक पॉलिटी का नॉलेज, बेसिक ज्योग्राफी का नॉलेज, बेसिक हिस्ट्री का नॉलेज, एक बार पूरा एनसीईआरटी, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वीक में 3 टू 4 लेक्चर यूट्यूब पे जो भी यूपीएससी के टॉपर्स हैं उनको जरूर सुनो। वो जिंदगी जीना शुरू कर दो, पूरा का पूरा नहीं लेकिन 50% जो यूपीएससी सेलेक्टेड लोग अपने प्रिपरेशन के दरमियान जिए हैं। जब से आप अपने लक्ष्य को लेके थोड़ा सा पागलपन नहीं लाओगे, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। एक्चुअली पागलपन जो शब्द है इसको मतलब सही जगह यूज नहीं किया जाता है, इसलिए लोग पागलपन शब्द को अच्छे से समझते नहीं हैं, जबकि मैं जहां तक समझता।